हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त डीजे संजय जोशी और आज फिर से आपका हमारे YouTube channel musician Sanjay Joshi में स्वागत है। दोस्तों, आपने थंबनेल बिल्कुल सही देखा है। दोस्तों, मैं आपको एकदम परफेक्ट इसका कारण बताऊंगा कि जो फटी हुई आवाज़ आती है उसके पीछे क्या कारण होता है और आप इसको एक चुटकी के अंदर कैसे दूर कर सकते हो। मतलब एक सेकंड भी नहीं लगेगा आपको, बस इतना ही बोलना है और वो, और आपको Mixer के अंदर एक ऐसी सेटिंग करनी है ताकि आपके जो फटी हुई आवाज़ आए वो एक सेकंड में सही हो जाए। तो दोस्तों, सबसे पहले हम इसका कारण जानते हैं कि फटी हुई आवाज़ कहाँ कहाँ से आ सकती है। तो दोस्तों, ज़रूरी नहीं कि आपकी सेटिंग में कहीं कमी हो उसकी वजह से फटी हुई आवाज़ आ रही है, क्योंकि आप रात दिन साउंड सेटअप करते हो और आपको खुद को पता है कि हमेशा ऐसा होता नहीं, कभी कभी फटी हुई आवाज़ आती है। तो आज हम पर्टिकुलर फटी हुई आवाज़ की जो बात करें वो सिंगर के ऊपर कर रहे हैं। नेक्स्ट जो वीडियो बनाऊंगा उसमें आपको ढोलक तबले के ऊपर भी बताऊंगा, पैड के ऊपर, कि उनमें से फटी हुई आवाज़ आए तो आपको Mixer के अंदर कैसे सेटिंग करनी है। आज हम बात करें वो सिंगर के ऊपर कर रहे हैं। दोस्तों, आपने अपना कहीं पर भी साउंड सेटअप किया हो, चाहे वो भागवत कथा हो, चाहे वो कोई भी लाइव शो हो जहाँ पे बॉलीवुड सिंगर्स के गाने गाते गाए जाते हो, और वो कोई भी चाहे ट्रैक का प्रोग्राम हो, चाहे वो लाइव प्रोग्राम में कोई जागरण हो या सुंदरकांड हो, व्हाटएवर, मतलब कहीं भी आपने अपना साउंड सेटअप किया है, जिस आप गाँव में रहते हो, जिस शहर में रहते हो, तो दोस्तों आपको खुद को पता है हमेशा से शिकायत आपके पास आती नहीं है। कभी कभी आपको ऑडियंस आके बोलती है कि आवाज़ फटी हुई आ रही है, तो हम ऑडियंस को ऐसे समझा नहीं पाते कि आवाज़ किस वजह से फटी हुई आ रही है। आपको पता है कि कहीं ना कहीं दिक्कत कुछ और है, हम तो रात दिन साउंड सेटअप करते हैं तो ऐसे तो आवाज़ फटी हुई आती नहीं है। और उसके अलावा मैं आपको एक छोटी सी बात बताऊँ, जो फटी हुई आवाज़ की बात है, ये आपको क्लोज में ज़्यादा लोग आपको शिकायत करते हैं। जैसे आपने कोई हॉल के अंदर या कोई घर में अंदर सेटअप लगा रखा है जो ऊपर से पूरा पैक है, तो वहाँ पे क्या होता है कि हम कभी ना कभी थोड़ा साउंड को लाउड खोल देते हैं, तो और जो सिंगर होता है उसकी आवाज़ में कहीं ना कहीं दिक्कत होती है गले के अंदर, तभी आवाज़ फटी हुई आनी स्टार्ट हो जाती है। तो कहने का मतलब ये है कि हम इसको सही कैसे करें, तो हम यहाँ पे ये बात नहीं करते कि गलती पर्टिकुलर किसकी होती है, कि दोस्तों गलती किसी की भी हो सकती है, किसी किसी की आवाज़ ही ऐसी होती है कि उसमें गले में से कर्कश आता है, एकदम अजीब सी आवाज़ आती है, प्लेजेंट आवाज़ नहीं होती। तो उसको हम कैसे दूर करें, उस चीज़ को सही कैसे करें, हमको उसको मतलब डीपली उसको नहीं लेना, बस उसको सही कैसे करना है, उस पर जाना है। तो सही करने के दो तरीके हैं। एक तो आपको सबसे पहले आपने जिस सिंगर को माइक दिया किसी भी प्रोग्राम के अंदर, अपना आपने अपना साउंड सेटअप लगा रखा है, आपने सिंगर को अपना माइक्रोफोन दिया, तो वो जो सिंगर होता है आपको पता है कि जहाँ पे चार पांच सिंगर गाने वाले आए हुए हैं या पर्टिकुलर कोई एक ही कोई कथा करने वाला होगा, कोई भी भागवत कथा करने वाला होगा, तो एक्चुअल में क्या अगर उसकी आवाज़ फटी हुई आ रही है तो ऑडियंस आपको आके बोलेगी फटी हुई आवाज़ आ रही है तो उसको सही करो। तो क्या करना है आपको, सबसे पहले चाहे जो पर्टिकुलर आपने जिसको माइक देगा आपको उसको इशारा करना है कि वो माइक को अपने पास में नहीं रखे, माइक को थोड़ा डिस्टेंस पर रखे, चाहे वो दो अंगुली हो, जैसे ये माइक है तो दो अंगुली का डिस्टेंस होना चाहिए माइक में, और और ज़्यादा करें तो चार अंगुली भी चलेगा ताकि आवाज़ फटी हुई नहीं। चार में तो फिर क्या होता है, थोड़ा लाउड होता है इंस्ट्रूमेंट, तो फिर आवाज़ सुनाई नहीं देगी, तो दो अंगुली का डिस्टेंस एकदम सही है। अगर माइक को मुँह के चिपा के रखेगा तो आप सुन सकते हो मेरी हुई आवाज़ फटी हुई आने लग गई।
ये तो कंडेंसर माइक है, थोड़ा ज़्यादा आपको एक्स्ट्रा पता चल रहा होगा। बाकी कहने का मतलब है कि माइक में अगर जिस सिंगर की आवाज़ फटी हुई है तो उसको आप बोलोगे कि आप अपने माइक्रोफोन को थोड़ा दो उंगली दूर रखें ताकि आवाज़ फटी हुई आना कम हो। अगर आपको सिंगर भी बोलेगा कि मेरी गलती नहीं है तो आपको पता है उसकी गलती तो है, क्योंकि उसकी आवाज़ ही ऐसी होगी तभी आवाज़ फटी हुई है, आप तो रात दिन साउंड सेटअप करते हो अपना। तो फिर वो बात बोलने के बाद अगर वो बात यह नहीं माने, वो तो माइक को चिपा के रखे मुंह पे, माइक के ऊपर ऐसे हाथ रख के बोले, तो उस केस में आपको क्या करना है, अगर वो दो उंगली दूर कर लेगा ना तो मैं कह रहा हूँ आपको कुछ भी सेटिंग चेंज करने की जरूरत नहीं है। हाँ, हल्का सा आपको थोड़ा बेस कम करना पड़ेगा, बाकी और आपको सेटिंग करने की चेंज करने की जरूरत नहीं है। आपका साउंड सेटअप आराम से सही हो जाएगा और फटी हुई आवाज़ भी आनी कम हो जाएगी। तो दोस्तों मैंने आपको बता दिया कि फटी हुई आवाज़ आए तो आपको एक तो ये करना है, माइक्रोफोन को दो उंगली दूर करवाना है सिंगर के हाथों से, उसको थोड़ा सा इशारा करना कि आप थोड़ा माइक को दूर रखें और थोड़ा सा बेस कम करोगे तो आवाज़ फटी हुई आने में काफ़ी कम हो जाएगी और आपकी आवाज़ थोड़ी वापस प्लेजेंट लगने लग जाएगी। और एक्चुअल में दोस्तों होता यही है कि जब भी आवाज़ फटी हुई आती है तो जो भी ऑडियंस बैठी होती है, जो भी, चाहे वो सिंगर भी होगा चाहे वो इंस्ट्रूमेंट वाला होगा, वो आपको ही बोलेगा कि आवाज़ फटी हुई आ रही है। उनको ये कि हम कैसे समझाएं कि भाई हम रात दिन सामान लगाते हैं, हमारे सामान में आवाज़ फटी हुई कैसे आएगी। हम रात दिन अपना साउंड सेटअप करते हैं, कल ही लगा के आए हैं, परसों ही लगा के आए हैं, आज सुबह ही लगाया है, आज शाम को आपके यहाँ पे आए। ऐसा थोड़ी होता है कि हमारे साउंड सिस्टम में आवाज़ फटी हुई आ जाए। हाँ, कभी कभी हमको भी एक्सेप्ट करना चाहिए, क्या पता जैसे मैंने आपको बताया अपने स्पीकर के अंदर दिक्कत हो जाए या अपने एम्पलीफायर के कोई स्विच के अंदर दिक्कत हो जाए बेस के, बाकी ऐसा बहुत रेयर चांस में होता है। और कभी कभी हम सेटिंग गड़बड़ करते हैं तो ऐसा तो होता नहीं है। फिर भी मैं आपको एक सेटिंग बता दूंगा अभी जेन्युइन Mixer के अंदर। तो ये चीज़ अपने को थोड़ा ध्यान में रखना है। आवाज़ अब जैसे अपने को ऑडियंस बोले कि आवाज़ फटी हुई आ रही है तो उनको अपने को ऐसा जिद बहस नहीं करना कि अपने अंदर से आ, आ रही नहीं है या आपके में गाने वाले में दिक्कत है या कोई बजाने वाले में दिक्कत है, ऐसा आपको नहीं बोलना। आपको बस ऐसा बोलना है हाँ सही कर देंगे। तो आपको सिंगर को इशारा करना है। ये आज मैंने आप सिंगर के ऊपर बता रहा हूँ, बाद में नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा ढोलक के ऊपर, तबले के ऊपर और जो इंस्ट्रूमेंट आते हैं उनके ऊपर कि उनमें आवाज़ फटी हुई है तो क्या करें। तो अगर सिंगर में फटी हुई है तो आपको उनको इशारा करना है कि दो उंगली को दूर रखें, चाहे वो किसी भी सिंगर को आपने माइक दिया हुआ हो। और उसके बाद में आपको क्या करना है, एक सेटिंग करनी है Mixer के अंदर। तो दोस्तों चलो मैं आपको बताता हूँ वो आपको सेटिंग कौन सी करनी है। तो Mixer की सेटिंग बताने से पहले मैं आपको थोड़ा सा ये बता देता हूँ कि आप मुझे ये बात बताएं कि आपके साथ भी ऐसा होता है कि कभी कभी आपको भी सिंगर ने बोला है कि आवाज़ फटी हुई आ रही है और आपको पता है कि आपकी गलती नहीं है फिर भी आवाज़ फटी हुई आ रही है, और कभी आपको भी ऐसा ऐसा एहसास हुआ हो कि आपका जो Mixer है या आपके कोई एम्पलीफायर या स्पीकर में कोई दिक्कत है उसके बाद उसके कारण से आवाज़ फटी हुई आ रही है। तो इन सभी से जो इन समस्या से निकल चुके आदमी वो मुझे कमेंट करके बताएं। और आज भी अगर आप लोगों के सामने ऐसी समस्या आती है तो आप क्या करते हो, और इस वीडियो को देखेंगे देखने के बाद आप क्या चेंज करोगे, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपके सामने जब ऐसी समस्या आती है तो आप क्या करते हो। क्योंकि दोस्तों मुझे भी थोड़ा आप लोगों से थोड़ा ज्ञान मिले कि आपके सब समस्या आती है तो आप इस केस में क्या करते हो, और आपको जब ऑडियंस बोलती है कि आवाज़ फटी हुई आ रही है तो उस केस में भी आप उनको क्या जवाब देते हो, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो दोस्तों इसकी सेटिंग चलो आपको मैं बताता हूँ। तो दोस्तों आपको क्या करना रहेगा कि जैसे मैंने आपको बता दिया कि माइक्रोफोन को जब हम मुंह से, जो सिंगर ने अपने मुंह के आगे लगा रखा उस माइक्रोफोन को सिंगिंग के लिए, तो जो आवाज़ एकदम चिपकने से आ रही है उस माइक्रोफोन के मुंह से फटी हुई आवाज़, कर कर सारी आवाज़ में, तो माइक्रोफोन थोड़ा दो उंगली दूर करेगा तो आवाज़ वैसे सही हो जाएगी। और उसके बाद में मैं आपको एक मैं जेन्युइन सेटिंग बता देता हूँ कि आपने पर्टिकुलर Mixer के किसी भी चैनल में माइक्रोफोन डाला, जैसे मैंने टेन नंबर में डाला, जो सिंगर सिंगिंग कर रहा है उसका माइक्रोफोन सपोज टेन नंबर में है, तो सबसे पहले आपको गेन मिलेगा। तो जो आपको करना है गेन को आपको जब आवाज़ फटी हुई आए तो गेन को आपको जीरो से उठा के लास्ट आपको चार पे करना है, चार पे। सेंटर में भी नहीं करना और चार से कम भी नहीं करना। अपने को आवाज़ में एकदम कम नहीं करनी, जब आवाज़ फटनी स्टार्ट हो जाए तो चार से ज़्यादा गेन को करना नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है। और उसके अलावा जो आपका ट्रेबल है वो आपको सेंटर में रखना है और जो आपको मिड है वो भी आपको सेंटर में रखना है। सेंटर से ट्रेबल और मिड ज़्यादा करोगे तो विसल आनी स्टार्ट हो जाएगी। तो इस बात का ध्यान रखो, ट्रेबल भी आपको सेंटर में करना है, मिड भी आपको सेंटर में करना है। और जो बेस है, बेस को दोस्तों अगर आपने पर्टिकुलर हर सिंगर, जैसे जिस सिंगर का एकदम आवाज़ पतली था आपने सेंटर में कर दिया, जैसे मैंने आपको सेटिंग बताई थी, और जिस सिंगर की आवाज़ भारी है तो आपने थोड़ा चार पे कर दिया या तीन पे कर दिया। अब दोस्तों जिसकी आवाज़ एकदम ही फटी हुई आ रही है तो उसमें आप क्या करोगे, जो माइक्रोफोन को दूर भी नहीं करा तो उस केस में आप बेस को बंद ही कर देना। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। जिस केस में अगर माइक्रोफोन को अगर वो दो उंगली दूर करता है फिर भी फटी हुई आती है, तब तो आप बेस को दो या दो पॉइंट पाँच मतलब ढाई पे रखो, तीन पे भी ज़रूरत नहीं है, दो या दो पॉइंट पाँच पे मतलब ठीक है। और अगर आवाज़ अगर वो माइक्रोफोन को दूर नहीं कर रहा है कहने पर भी, तो आपको क्या करना है, उसका बेस बंद ही करना है। अगर आप बेस बंद नहीं करोगे तो बार बार ऑडियंस आपको बोलेगी कि आवाज़ फटी हुई आ रही है। आपको बेस बंद ही कर देना, क्योंकि आवाज़ फटी हुई आ रही है और उसमें बेस ज़्यादा रहेगा तो और भी आवाज़ आवाज़ सराउंडिंग होगी और और ज़्यादा आवाज़ फटी हुई आएगी। तो इस बात का आपको थोड़ा ध्यान रखना है। अगर वो माइक्रोफोन को दूर कर ले तो अब तो आप दो या दो पॉइंट पाँच के खोल दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। और नहीं मान रहा तो आप बेस को बंद ही कर दे। और आपको ऐसा लग रहा है यार बंद करने से आपको खुद को सेटिस्फाई नहीं हो रहे हो आप, तो आप एक पे खोल दो, एक से ज़्यादा तो खोलना ही मत, नहीं तो आवाज़ फटी हुई आएगी और ऑडियंस आपको बार बार बोलेगी। तो दोस्तों ये इसकी जेन्युइन सेटिंग है। आपके पास कोई भी मिक्सर हो, मैंने अभी आपको साउंड साउंड क्राफ्ट में बताया है, और आपके पास कोई भी मिक्सर हो तो आप उसमें गेन एच एफ और गेन होता है, एच एफ होता है, एम एफ होता है और एल एफ होता है, तो आप पर्टिकुलर किसी में भी बता सकते हो। एक मिक्सर और उसके ऊपर और बता देता हूँ। अगर आपके पास स्टूडियो मास्टर का मिक्सर है तो उसमें भी आपको कोई दिक्कत नहीं है। जैसे आपने छः नंबर पे माइक्रोफोन इनपुट किया तो गेन को आपको चार पे करना है, ट्रेबल और मिड को आपको सेंटर में करना है, ज़्यादा खोलना नहीं तो विसल आएगी, और बेस को आपको एकदम बंद करना है या एक पे खोलना है। अगर वो माइक्रोफोन दो उंगली दूर नहीं करे और दो उंगली दूर कर ले मुँह से, तब आपको टू पॉइंट फाइव पे या दो पे रखना है, उससे ज़्यादा नहीं खोलना। और अगर फिर भी आवाज़ ज़्यादा फट रही है एक पे भी, तो आप बेस को बंद ही कर दीजिए, ज़्यादा बेटर है कि आवाज़ फटेगी नहीं साउंड के अंदर। ये नॉर्मल सेटिंग आपको करनी है और वॉल्यूम उतना ही उठाना है जितनी विसल नहीं आए। दोस्तों ये सेटिंग करने के बाद में आपकी समस्या काफ़ी ज़्यादा हल हो जाएगी। और दोस्तों आप मेरा वीडियो कहाँ से देख रहे हो कमेंट करके ज़रूर बताएं, और आपके सामने भी अगर ऐसी समस्या आती है तो मुझे कमेंट ज़रूर करें। तो दोस्तों आई होप आपको हमारा आज वाला वीडियो पसंद आया होगा। तो जल्दी से हमारे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और बेल बेल का आइकन भी प्रेस करें। मैं हूं आपका दोस्त डीजे संजय जोशी, धन्यवाद।